Subscribe कीजिए Phenomenal Guruji चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और देखें टेक वीडियो सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, Phenomenal Guruji YouTube चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आप यूज़ करते हैं Samsung Galaxy M series F series के स्मार्टफोन जिसमें आपको वन you आई का फुल वर्जन देखने को मिलता है 4.1 का अपडेट, तो उसमें दोस्तों आपको Voice changer का ऑप्शन मिल जाता है। आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप Voice changer का यूज़ कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन में अगर आपके स्मार्टफोन में गुड लॉक का सपोर्ट मिलता है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं गुड लॉक के इस फीचर के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने साउंड असिस्टेंट को ओपन कर लिया है जो कि एक गुड लॉक का फीचर है। यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको Voice changer का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर आप अपने वॉइस को चेंज कर सकते हैं अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं जिसमें माइक का यूज़ होता है, या ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, या आप गेम खेलते वक्त माइक का यूज़ कर रहे हैं तो उसमें भी आप वॉइस चेंज कर सकते हैं दोस्तों। और साथ में स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो उसमें भी आप Voice changer का यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर देख सकते हैं आपको कई इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर बहुत सारे इफेक्ट की लिस्ट दी गई है। तो सिंपली आपको यहाँ पर Voice changer को ऑन करना है और यहाँ पर आपको एक प्रीव्यू रिकॉर्ड कर लेना है जिससे आप जान सकते हैं ये किस तरीके से वर्क करता है। तो यहाँ पर हम एक वॉइस रिकॉर्ड करते हैं दोस्तों। Hello and welcome friends, you watching phenomenal Guruji. अब दोस्तों हमने यहाँ पर वॉइस को रिकॉर्ड कर लिया है। अब यहाँ पर हम देखते हैं किस तरीके का इफेक्ट हमें यहाँ पर सुनाई देता है। ये डिफ़ॉल्ट इफेक्ट है दोस्तों। Hello and welcome friends, you watching phenomenal.
Hello and welcome friends, you watching Phenomenal.
इसी तरीके से दोस्तों
Hello and welcome friends, you watching Phenomenal.
Hello and welcome friends, you watching Phenomenal.
Hello and welcome friends, you watching phenomenal. Hello and welcome friends, you watching phenomenal. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी इफेक्ट आपको देखने को मिल जाते हैं।
Hello and welcome friends, you watching Phenomenal.
तो दोस्तों इस तरीके से आप इफेक्ट को अप्लाई कर सकते हैं। अगर अब आपको इस Voice changer को यूज़ करना है अपने स्मार्टफोन में तो किस तरीके से यूज़ करना है, इसके लिए दोस्तों आप यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग ऐप ओपन कर सकते हैं। जब आप वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन करते हैं दोस्तों तो आपको ये इफेक्ट देखने को मिल जाता है, हम आपको बता देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम वीडियो रिकॉर्डिंग को ऑन कर रहे हैं। अब यहाँ पर आप यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल पे आते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको Voice changer का ऑप्शन मिल रहा है। अब आप यहाँ पर Voice changer पर क्लिक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आपको मल्टीपल इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर आप रिकॉर्ड कर सकते हैं दोस्तों। अगर आपको यहाँ पर जिस भी इफेक्ट में रिकॉर्ड करना है, वॉइस चेंज करना है, तो आप यहाँ पर डायरेक्ट क्लिक करके कर सकते हैं। तो उस तरीके का वॉइस रिकॉर्ड होगा दोस्तों वीडियो रिकॉर्डिंग में।
हैं तो उस तरीके का वॉइस रिकॉर्ड होगा दोस्तों, वीडियो रिकॉर्डिंग।
तो आपने देखा दोस्तों किस तरीके से यहाँ पर आपको वॉइस चेंज करना है वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ। इसी तरीके से दोस्तों आप वॉइस रिकॉर्डर में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। सिंपली आपको वॉइस रिकॉर्डर ओपन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने वॉइस रिकॉर्डर ओपन कर लिया है। सिंपली हम यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर वॉइस रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो गई है। अब यहाँ पर हम नोटिफिकेशन पैनल पे आते हैं तो फिर से आपको Voice changer का ऑप्शन मिल जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों आप Voice changer का यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैशटैग Phenomenal Guruji.